नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning India. Paschim Bengal विधानसभा चुनाव के पाँचवें चरण के लिए सुबह सात बजे से मतदान शुरू हो गया है। इसमें वेस्ट बंगाल की 45 विधानसभा सीटों के लिए वोटिंग कड़ी सुरक्षा और कोविड प्रोटोकॉल के साथ कराई जा रही है। कड़ी सुरक्षा में पश्चिम बंगाल में पाँचवें चरण के मतदान के लिए छह जिलों की 45 विधानसभा सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं। बता दें, उत्तर 24 परगना, पूर्वा बर्धमान, नादिया, जलपाईगुड़ी, दार्जिलिंग और कलिम्पोंग जिले में आज मतदान हो रहा है। पाँचवें चरण में 45 सीटों पर कुल 319 उम्मीदवार हैं। आज की वोटिंग के बाद पश्चिम बंगाल की दो सौ चौरानवे सीटों से आधी से अधिक सीटों के लिए उम्मीदवारों का भाग्य ईवीएम में सील हो जाएगा। बता दें कि पश्चिम बंगाल में मतदान आठ चरणों में आयोजित किया गया है, जिसमें से 135 सीटों वाले चार चरण पहले ही पूरे हो चुके हैं। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कोरोना कहर बरपा रहा है। शुक्रवार को यहां उन्नीस हजार से ज्यादा नए केस सामने आए, जबकि 141 की महामारी की वजह से जान चली गई। लोगों की जान पर भारी पड़ रहे कोरोना संक्रमण की इस चेन को तोड़ने के लिए दिल्ली में शुक्रवार की रात 10 बजे से ही वीकेंड कर्फ्यू लगा दिया गया है, जो सोमवार की सुबह 5 बजे तक रहेगा। बता दें, केजरीवाल सरकार के आदेश के मुताबिक वीकेंड लॉकडाउन के दौरान ऑडिटोरियम, जिम, मॉल सभी चीजों को बंद रखना होगा, जबकि सिनेमाघरों में सिर्फ तीस फीसदी दर्शकों के साथ उसे चलाया जा सकेगा। इतना ही नहीं, वीकेंड कर्फ्यू के दौरान रेस्टोरेंट में बैठकर आप खाना नहीं खा पाएंगे, लेकिन वहां से घर के लिए खाने की डिलीवरी जरूर करा सकते हैं। वीकेंड लॉकडाउन को लेकर दिल्ली पुलिस के पीआरओ चिन्मय बिस्वाल ने कहा कि आज रात के कड़े प्रतिबंधों के साथ वीकेंड लॉकडाउन शुरू हो गया है। कल रात से आवश्यक वस्तुओं और सेवाओं की आवाजाही में लोगों को परेशानियों का सामना न करना पड़े, इसके लिए कोविड हेल्पलाइन भी शुरू की गई है। गुजरात में कोरोना संकट के बीच अभी भले ही लॉकडाउन नहीं लगाया गया हो, लेकिन लॉकडाउन की अफवाह के खौफ से रोजाना सूरत से हजारों लोग अपने अपने घरों को रवाना हो रहे हैं। पिछले तीन दिनों में पंद्रह हजार से ज्यादा लोग अपने घर लौट चुके हैं। रेलवे में यात्रा की सख्ती के बाद बसों पर भी बोझ बढ़ रहा है। रोजाना सौ से ज्यादा बसें सूरत से यूपी, एमपी जा रही हैं। गुजरात में रहने वाले श्रमिक परिवार एक बार फिर से अपना घर बार छोड़कर गाँव जाने को मजबूर हो गए हैं। औद्योगिक क्षेत्र कहे जाने वाले पांडेसरा इलाके से हर रोज बसों के जरिए हजारों की तादाद में श्रमिक अपने अपने राज्य की तरफ पलायन कर रहे हैं। सूरत में पिछले तीस सालों से रोजी रोटी कमा रहे नाजीर शेख अपने परिवार के साथ सूरत से अपने राज्य उत्तर प्रदेश रवाना हो गए हैं, क्योंकि देखिए लगातार जिस तरह से अफवाहें उड़ रही हैं, लॉकडाउन लग जाएगा, ऐसे में श्रमिक मजदूर जो हैं, प्रवासी मजदूर जो हैं, वो लगातार परेशान हैं।
वो उनका कहना है कि कहीं सरकार लॉकडाउन न लगा दे, इसलिए वो पिछली बार की तरह कहीं अलग-अलग जगहों पर न फंस जाएं, इसीलिए वो समझ रहे हैं कि हमें अपने अपने घर जो है समय से पहुंच जाना चाहिए। कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रकोप को रोकने के लिए योगी सरकार ने पूरे प्रदेश में 35 घंटे का कोरोना कर्फ्यू लगाया है। गाजियाबाद और नोएडा समेत ये कर्फ्यू आज रात 8 बजे से सोमवार सुबह 7 बजे तक रहेगा। इस दौरान सभी जिलों में अग्निशमन विभाग स्वच्छता और सफाई का विशेष अभियान चलाकर सैनिटाइजेशन और फॉगिंग किया जाएगा। इस दौरान केवल आवश्यक वस्तुओं के लिए ही छूट होगी। यही नहीं, पूरे प्रदेश में अब हर रविवार को साप्ताहिक बंदी रहेगी। जिन जिलों में रात का कर्फ्यू लगाया गया है वो जारी रहेगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने टीम 11 के साथ शुक्रवार को वर्चुअल बैठक में ये फैसला लिया गया। बता दें, मास्क न पहनने वालों पर भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। बिना मास्क के बाहर निकलने पर पहली बार में एक हजार रुपए जुर्माना लिया जाएगा और इसके बाद भी अगर नहीं माने तो दूसरी बार 10 गुना ज्यादा जुर्माना लगेगा। शत प्रतिशत लोगों को मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना सुनिश्चित करना होगा। देश में पिचहत्तर फीसदी से ज्यादा बारिश करने वाला दक्षिणी पश्चिमी मानसून इस साल सामान्य रहने की संभावना है। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक इस साल पाँच फीसदी कम या ज्यादा के अंतर से दीर्घ अवधि औसत के हिसाब से अंठानवे फीसदी बारिश होगी। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के सचिव एम राजीवन ने शुक्रवार जून से सितंबर तक बारिश का पुनः अनुमान जारी किया है। उन्होंने कहा है कि उड़ीसा, झारखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश और असम में सामान्य से कम बारिश होने की संभावना है। वहीं देश के बाकी के हिस्सों में सामान्य या इससे अधिक बारिश होगी। इस बार मानसून एलपीए का अंठानवे फीसदी होगा, जिससे सामान्य बारिश रहेगी। ये एक अच्छी खबर है जिससे भारत को कृषि क्षेत्र में अच्छे परिणाम मिलेंगे। GoodMorningIndia में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Newsworldindia.